Hello hello welcome to the video. देखो, काफ़ी बार हमें थॉट आता है कि MBBS ज़्यादा टफ है या Veterinary ज़्यादा टफ है। आप कोर्स में एडमिशन लेने से पहले या काफ़ी बार सोचते होंगे कि क्या Veterinary ज़्यादा टफ पढ़ाई होती है या MBBS ज़्यादा टफ होता है। तो इस वीडियो में हम ये डिस्कस करने वाले हैं। आपको बता दूं कि दोनों ही जो कोर्स है प्रोफेशनल डिग्री कोर्स है और इन दोनों को कंपेयर करने के लिए ऐसे तो कंपेयर नहीं कर सकते, बट कुछ पैरामीटर्स है जिस पर हम बात कर सकते हैं। तो आपको बता दूं कि जो Veterinary होता है उसमें आप काफ़ी सारी स्पीशीज़ के बारे में पढ़ते हैं, जैसे कि आपका जो cattle, buffalo, sheep, goat, pig, horse, laboratory animals, wild animals. तो आपको इतने सारे एनिमल्स के बारे में पढ़ना पड़ता है। तो काफ़ी सारे लोग बोलेंगे कि फिर तो Veterinary टफ होना चाहिए, बिकॉज ह्यूमन जो डॉक्टर होते हैं, जो MBBS जो डॉक्टर होते हैं, वो तो सिर्फ MBBS के बारे, मतलब जो ह्यूमन के बारे में पढ़ते हैं। तो ऐसा नहीं है। आपको ये समझना है कि जो ह्यूमन डॉक्टर्स होते हैं वो भी काफ़ी टफ पढ़ाई करते हैं। वो लोग जो ह्यूमंस के बारे में पढ़ते हैं तो वो लोग काफ़ी डीप में पढ़ते हैं, हर चीज़ को काफ़ी डीप में पढ़ते हैं। उसमें काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन भी अगर आप देखेंगे तो आप देखेंगे वहाँ पर जो कंपटीशन है वो Veterinary के कंपेयर में बहुत कम है। अगर आप देखेंगे जो पीजी एग्ज़ाम होती है वहाँ पर, उसके लिए जो कंपटीशन होता है बहुत ज़्यादा होता है। तो ऐसा आप अगर देखेंगे तो MBBS में जो क्वालिटी ऑफ एजुकेशन है वो ज़्यादा अच्छा है as compare to Veterinary, because Veterinary में क्या है कि यहाँ पर इतना एक्सटेंसिव डाटा नहीं है। देखो, मैं आपको एक आंसर दिखाता हूँ। यहाँ पर जो एक veterinary doctor है उन्होंने लिखा हुआ है, अ, देखो, if logically we talk, vet is very harder than medical, but यहाँ पर अगर आप एक इंपॉर्टेंट बात देखेंगे कि medical deals with quality more. यहाँ पर आप देख रहे हैं ना, मेडिकल जो है वहाँ पर आप देखेंगे कि क्वालिटी ज़्यादा मैटर करती है, बिकॉज जो वेटनेरियन है वो अभी भी ट्रेडिशनल मेथड्स को यूज़ कर रहे हैं अपने ट्रीटमेंट करने के लिए। बिकॉज आपको पता है कि फील्ड में एनिमल्स का ट्रीटमेंट करने के लिए ज़्यादा एडवांस जो इंस्ट्रूमेंट्स है वो हमारे पास अवेलेबल नहीं होते। आप ऐसा नहीं कर सकते कि फील्ड में आप जा करके एक्सरे करवा रहे हैं या फिर सोनोग्राफी करवा रहे हैं, तो ये सब पॉसिबल नहीं है। इसलिए आप बोल सकते हैं कि एक तरीके से Veterinary की जो पढ़ाई है वो अभी ट्रेडिशनल मोड में ज़्यादा चल रही है। तो इसलिए हम बोल सकते हैं कि काफ़ी बार, अ, आपको ये भी देखने मिलता है कि जो एजुकेशन है उसके दौरान आपको ये देखने मिलता है कि जो MBBS की पढ़ाई है काफ़ी ज़्यादा टफ पड़ रही है as compare to Veterinary, because Veterinary में आपको पता है कि एक्सटेंसिव सिलेबस होने के कारण जो हमारा जो क्वेश्चंस का जो पैटर्न है वो एक तरीके से सेट हो चुका है कि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस नहीं है, ऐसा है और ऐसा नहीं है। तो इसलिए काफ़ी बार हमको ये देखने मिलता है कि जो Veterinary ग्रेजुएट्स है वो खुद को बोलते हैं कि हमने ज़्यादा अच्छा पढ़ा है, या फिर MBBS ग्रेजुएट बोलते हैं कि हम ज़्यादा ऊपर है। बट एक्चुअली में दोनों ही प्रोफेशनल डिग्रीज है। और हार्डर की बात करा जाए तो दोनों का अलग-अलग पर्सपेक्टिव है। देखो, एक बच्चा जो होगा उसको अगर Veterinary में इंटरेस्ट है, उसने एलेवंथ ट्वेल्थ में अच्छे से एनिमल्स के बारे में पढ़ा है, तो वो जैसे ही Veterinary में एडमिशन लेगा तो उसको ईजिली चीज़ें समझ में आएगी।
बट अगर एक दूसरा बच्चा है जो कि MBBS की तैयारी कर रहा था, जिसने ह्यूमन के बारे में अच्छे से पढ़ा है, तो वो जैसे ही Veterinary में आएगा तो उसको थोड़ा सा अजीब सा लगेगा एनिमल्स के बारे में पढ़ने में, तो उसके लिए वो हार्ड हो जाएगा फिर। So it depends on interest of people also कि आपका इंटरेस्ट कायम है। हो सकता है कि आपका इंटरेस्ट अगर ह्यूमंस में था, आप Veterinary में आ गए तो आपको Veterinary काफ़ी टफ लगेगा, है ना। तो ये इंटरेस्ट की भी बात है। दूसरा मैंने आपको बता दिया कि जो स्पीशीज़ के बारे में पढ़ना पड़ता है Veterinary में, आपको काफ़ी ज़्यादा अलग अलग तरीके के स्पीशीज़ के बारे में पढ़ना पड़ता है, है ना। और Veterinary में काफ़ी दूसरे चैलेंजेस भी है। आपको पता है सोशल जो चैलेंजेस है वो Veterinary में ज़्यादा है, बिकॉज वो जो veterinary doctors होते हैं उनको सोशल जो रिस्पेक्ट होती है, या फिर आप बोल सकते हैं कि एक तरीके से जो सोशल टैबू है उसका सामना करना पड़ता है veterinary doctors को। बट MBBS doctors को उसके अगेंस्ट वहाँ पर रिस्पेक्ट भी मिलती है, उसके साथ साथ सैलरी भी अच्छी खासी मिलती है। तो ये कुछ कुछ पार्ट्स है जिसमें आप बोल सकते हैं कि MBBS और Veterinary को एक तरीके से कंपेयर करा जा सकता है। बट अगर आप देखेंगे कि किसकी भूमिका ज़्यादा है आज के टाइम पर, तो आज के टाइम पर हमारे सोसाइटी में अभी भी MBBS डॉक्टर को ऊपर रखा जाता है veterinary doctor से, और ये काफ़ी दुख वाली बात है बिकॉज ऐसा नहीं होना चाहिए, बिकॉज दोनों ही जो डॉक्टर्स है और दोनों ही अपने पाँच छः साल लगा करके डॉक्टर बन रहे हैं, तो मुझे लगता है कि दोनों को एक इक्वल स्टेटस मिलना चाहिए। एंड आई होप कि फ्यूचर में जाकर के सिचुएशन चेंज हो। आपको क्या लगता है इस टॉपिक के बारे में ज़रूर बताइएगा कमेंट्स करके। Thank you so much.